नमस्कार, मैं हूं अमित और दोस्तों आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं टॉप सेवन Best smartphones की, जो कि आप खरीद सकते हैं under 20000 रुपीज़ की प्राइस में इस महीने। बेसिकली अगर आपका बजट दोस्तों 15,000 से लेकर बीस इक्कीस हज़ार रुपये के बीच में है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है, इसीलिए बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं कि जिन भी smartphone की हम बात करेंगे आज की इस वीडियो में, इन सभी के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे, वहाँ पर जाके आप इनकी करंट प्राइसिंग और ऑफर को चेक कर सकते हैं। ज़्यादा टाइम खराब नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं सीधा नंबर सेवन के साथ। और नंबर सेवन पर आ रहा है दोस्तों सैमसंग की तरफ से Samsung Galaxy M thirty four five G की मैं बात कर रहा हूँ। करीब सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये का प्राइस दिखा रहा है दोस्तों अभी ये, लेकिन कई बार सेल में दोस्तों यह phone हमें लगभग पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइस में मिल जाता है। वैसे ठीक है दोस्तों सोलह साढ़े सोलह हज़ार रुपये इस phone के लिए, क्योंकि यहाँ पर हमें देखने को मिलता है एक सुपर एमोलेड पैनल और सैमसंग का सुपर एमोलेड पैनल दोस्तों हम जानते हैं काफ़ी कमाल का होता है, तो डिस्प्ले क्वालिटी दोस्तों यहाँ पे अच्छा होने वाला है। साथ ही यहाँ पर हमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश भी देखने को मिल जाता है। अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों कैमरा की, तो ये भी इस phone का की हाईलाइट फीचर है, क्योंकि यहाँ पर 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर दिया गया है, ओ I S का सपोर्ट भी हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। कैमरा क्वालिटी से भी आप निराश नहीं होंगे। और हाँ, इस phone में हमें छः हज़ार एम एच का बैटरी भी देखने को मिल जाता है 25 वाट की चार्जिंग सपोर्ट के साथ में। हालांकि परफॉर्मेंस के लिए एक डिसेंट phone ही है, क्योंकि यहाँ पे दिया गया है एक्सिनोस का ट्वेल्व एटी चिपसेट दोस्तों, जो कि थोड़ा सा पुराना चिपसेट हो चुका है। इस प्राइस रेंज में थोड़ा सा और अच्छे परफॉर्मेंस देखने को मिल जाते हैं दूसरे phones में। लेकिन हाँ, अगर आपको डिस्प्ले के लिए, कैमरा के लिए या फिर बैटरी के लिए कोई phone चाहिए सैमसंग की तरफ से, तो ये आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है दोस्तों, आप डेफिनेटली इसे कंसिडर कर सकते हैं। आज के लिस्ट में आ रहा है नंबर सेवन की पोजीशन पर। अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपके एक सवाल का जवाब दे दूं, जो कि काफ़ी सारे लोग पूछते हैं कि पावर बैंक कौन सा लेना चाहिए, अभी के टाइम में Best पावर बैंक कौन सा है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा ड्यूरासेल के पावर बैंक के बारे में, जो कि मैं पिछले काफ़ी समय से यूज़ कर रहा हूँ। दोस्तों ये बीस हज़ार एम एच का पावर बैंक है, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी लाइट वेट और काफ़ी स्लिम है। एक और पावर बैंक मेरे पास अवेलेबल है जो कि बीस हज़ार एम एच का है, लेकिन साइज़ में डिफरेंस देखिए दोस्तों, ये काफ़ी स्लिम और लाइट वेट है। ईजिली आप इसको कैरी कर सकते हैं। इनफैक्ट जीन्स की पॉकेट में भी ये अच्छे से आ जाता है। और ये वाला जो पावर बैंक है ना, ये आप जीन्स की पॉकेट में कैरी नहीं कर सकते। वैसे ये दिखने में तो अट्रैक्टिव है ही, साथ ही दोस्तों ये 22.5 वाट की क्विक चार्ज को सपोर्ट करता है। और दोस्तों यहाँ पर हम तीन डिवाइसेस को एक साथ चार्ज कर सकते हैं। हालांकि जैसे आप तीन डिवाइसेस को कनेक्ट करेंगे यहाँ पे चार्जिंग स्लो हो जाती है, लेकिन अगर आप एक डिवाइस को चार्ज करते हैं तो यहाँ पर हमें फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर हमें दो यूएसबी, एक टाइप सी और एक माइक्रो यूएसबी पोर्ट दिया गया है। अगर आपको इसको चार्ज करना है तो माइक्रो यूएसबी या फिर टाइप सी से चार्ज कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको आउटपुट लेना है, दूसरे डिवाइसेस को चार्ज करना है, तो दो यूएसबी पोर्ट और एक टाइप सी के थ्रू इसको चार्ज कर सकते हैं। दोस्तों ये स्मार्ट आईसी के साथ में आता है तो ऑटो डिटेक्ट कर लेता है डिवाइसेस को। और यहाँ पर दोस्तों हमें अल्ट्रा प्रोटेक्शन मिलती है, जिससे कि शॉर्ट सर्किट या फिर ओवर टेम्परेचर, ओवर वोल्टेज से बचा जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको एलईडीज देखने को मिल जाती हैं, जो कि पावर बैंक की चार्जिंग को इंडिकेट करते हैं। चार एलईडी यानी कि हंड्रेड परसेंट चार्ज है, तीन एलईडी यानी कि सेवेंटी फाइव परसेंट चार्ज है। और दोस्तों ये वाइट एलईडीज आपको देखने को मिलती है, लेकिन जैसे ही ये फास्ट चार्जिंग सप्लाई करता है यहाँ पर हमें ग्रीन कलर का इंडिकेटर भी देखने को मिलता है। तो अच्छा है दोस्तों, वैसे ये टू ईयर की वारंटी के साथ में भी आता है। हालांकि प्राइस इसका स्लाइटली ऊपर है दूसरे पावर बैंक के कंपैरिजन में, लेकिन जो फीचर्स के साथ में आ रहा है दोस्तों, मुझे इसके अलावा ऐसा कोई भी पावर बैंक नहीं मिला था जो कि स्लिम हो, बीस हज़ार एम एच के साथ में आपको देखने को मिल रहा हो, तो मेरे लिए काफ़ी अच्छा रहा है। आप चाहें तो इसको परचेस कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं दोस्तों नंबर सिक्स की। दोस्तों तो ये आता है iQOO की तरफ से, मैं बात कर रहा हूँ iQOO Z7s की। दोस्तों इसका प्राइस अच्छा हो गया है, ये लगभग साढ़े पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइस में हमें देखने को मिल जाता है और इस प्राइस के हिसाब से दोस्तों बिल्कुल भी बुरा phone नहीं है, क्योंकि ये मिलता है स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव के साथ में, जो कि अच्छा परफॉर्मेंस देता है। इसके अलावा दोस्तों phone का डिज़ाइन आपको अच्छा देखने को मिल जाता है, कॉम्पैक्ट phone है, सिक्स पॉइंट फोर इंचेस की स्क्रीन साइज के साथ में आता है। यहाँ पे भी सुपर एमोलेड पैनल दिया गया है, नाइन्टी एट्स का स्क्रीन रिफ्रेश रेट आपको देखने को मिल जाता है। इस phone में भी आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर दिया गया है, ओ एस का सपोर्ट भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एच का बैटरी है, लेकिन इसका बैटरी बैकअप अच्छा था दोस्तों। और हाँ, यहाँ पर अगर मैं बात कर रहा हूँ चार्जिंग की, तो फोर्टी फोर वाट का चार्जिंग सपोर्ट भी यहाँ पे दिया गया है। ओवरऑल दोस्तों ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन है इस प्राइस रेंज में। पहले इसका प्राइसिंग अट्ठारह उन्नीस हज़ार रुपये था, तब आपको कभी भी रिकमेंड नहीं किया, लेकिन पंद्रह साढ़े पंद्रह हज़ार रुपये प्राइस में डेफिनेटली दोस्तों आप इस phone को चेकआउट कर सकते हैं। और फिलहाल आज की लिस्ट में ये आ रहा है नंबर सिक्स की पोजीशन पर। नंबर फाइव की तरफ चलते हैं दोस्तों, तो ये आता है पोको की तरफ से, Poco X five Pro five G की मैं बात कर रहा हूँ। प्राइस दोस्तों अच्छा हो गया है, ये सिर्फ सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में अवेलेबल है। पहले इसका प्राइसिंग करीब बाईस हज़ार रुपये के आसपास होता था। अभी भी दोस्तों वैल्यू फॉर मनी phone है इस प्राइस रेंज में। Snapdragon seven seventy eight G chipset के साथ में आपको ये देखने को मिल जाता है, तो परफॉर्मेंस में ऐसे कोई भी इश्यूज देखने को नहीं मिलने वाले। यहाँ पे दोस्तों phone का डिज़ाइन भी अच्छा है, रियर पैनल भी आप यहाँ पे देख सकते हैं और ये भी आपको एक बॉक्सेस डिज़ाइन के साथ में देखने को मिल रहा है। फ्रंट की बात कर रहे हैं तो एक पंच होल डिस्प्ले दिया गया है दोस्तों सुपर एमोलेड पैनल के साथ में। वन ट्वेंटी एट्स का स्क्रीन रिफ्रेश रेट हमें यहाँ पे भी देखने को मिल जाता है। और हाँ, अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों कैमरा की, तो वन जीरो एट मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है दोस्तों, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस हमको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है कैमरे का। इस phone में दोस्तों हमें पाँच हज़ार एम एच का बैटरी और सिक्सटी सेवन वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। ड्यूल स्टूडियो स्पीकर्स भी हैं दोस्तों, आईआर ब्लास्टर भी है और मैं इस phone को काफ़ी समय से यूज़ कर रहा हूँ। इनफैक्ट जब से ये phone लॉन्च हुआ है मेरा इस phone के साथ में एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा है। तो डेफिनेटली दोस्तों इस प्राइस में आप इस phone को भी जरूर चेकआउट कर सकते हैं। आज की लिस्ट में ये आ रहा है नंबर फाइव की पोजीशन पर। नंबर फोर आता है दोस्तों लावा की तरफ से, Lava Agni two five G की मैं बात कर रहा हूँ। दोस्तों इस phone ने मुझे काफ़ी इंप्रेस किया है। उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में हमें देखने को मिल जाता है। कई बार सेल में ये करीब एक दो हज़ार रुपये और कम होता है, लगभग अठारह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में। तो ये आप चेक कर लीजिएगा जब आपको परचेस करना हो। लेकिन हाँ, इस प्राइस रेंज के हिसाब से दोस्तों एक नो डाउट बहुत ही कमाल का डिवाइस है। अभी भी दोस्तों मुझे कोई भी इशूज़ नहीं है इस phone में। मैंने इस phone को भी काफ़ी लंबे समय तक यूज़ किया था। इस phone का डिज़ाइन दोस्तों काफ़ी प्यारा है, इनफैक्ट बहुत ही प्रीमियम फील आपको देखने को मिलता है इस phone का। रियर साइड से भी दोस्तों में एक कर्व एजेस के साथ में देखने को मिल रहा है। इनफैक्ट यहाँ पर ग्लास बिल्ड भी दिया गया है, तो हाँ लुक एंड फील बहुत ही अच्छा है इस phone का। फ्रंट में भी यहाँ पर आपको एक कर्व डिस्प्ले देखने को मिल जाता है दोस्तों, सुपर एमोलेड पैनल है, वन ट्वेंटी एट्स का स्क्रीन रिफ्रेश रेट है, तो यहाँ पे डिस्प्ले क्वालिटी भी अच्छा हो जाता है। इस phone में दोस्तों फिफ्टी मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है जो कि ठीक ठाक से परफॉर्म करता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा कमजोर पड़ गया लावा, लेकिन इसके अलावा जो बाकी सारी चीज़ें थी, चाहे मैं परफॉर्मेंस की बात कर रहा हूँ तो MediaTek Dimensity seven zero five zero चिपसेट के साथ में ये काम करता है। अगर मैं बात कर रहा हूँ बैटरी की तो वहाँ पे भी फ़ोन पीछे नहीं है दोस्तों। फोर्टी सेवन हंड्रेड एम एच का बैटरी है, सिक्सटी सिक्स वॉट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में। स्पीकर अच्छे हैं दोस्तों, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो हाँ दोस्तों, एक कंप्लीट पैकेज आपको देखने को मिलता है Lava Agni 2 में। आप इसे अभी भी कंसिडर कर सकते हैं बीस हज़ार रुपये प्राइसिंग में। One of the best phone है दोस्तों, और इसलिए दोस्तों हमारे लिस्ट में ये आ रहा है नंबर फोर की पोजीशन पर। अब दोस्तों नंबर थ्री पे भी एक नहीं बल्कि दो ऑप्शन हैं, और पहला ऑप्शन आता है इन्फिनिक्स की तरफ से। इन्फिनिक्स जी टी टेन प्रो की मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन कई समय से मैं देख रहा हूँ दोस्तों ये स्टॉक में नहीं रहता है। इनफैक्ट इसका प्राइसिंग भी थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है। तो अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है दोस्तों तो फिर आप जा सकते हैं Tecno Camon 20 Pro 5G की तरफ, क्योंकि यहाँ पर भी हमें लगभग सेम फीचर ही देखने को मिल रहे हैं और इसका प्राइसिंग भी उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है और ये स्टॉक में आपको मिल भी जाता है। सबसे पहले बता दूं आपको दोस्तों, ये आपको मिलता है MediaTek Dimensity eight zero five zero chipset के साथ में, जो कि नो डाउट एक बहुत ही पावरफुल चिपसेट है। यही चिपसेट दोस्तों अभी भी हमें लगभग तीस हज़ार रुपये के फ़ोन में देखने को मिलता है। तो परफॉर्मेंस सच में इस फ़ोन का काफ़ी पावरफुल है दोस्तों, मैंने इस फ़ोन को यूज़ भी किया है। इसके अलावा अगर मैं बात कर रहा हूँ इस फ़ोन के की हाईलाइट फीचर की, तो उसमें हो सकता है इसका रियर डिज़ाइन दोस्तों। जी हाँ, एक कमाल का डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाता है। कैमरा भी 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है ओ के सपोर्ट के साथ में। साथ ही यहाँ पर हमें ड्यूल स्टीरियो स्पीकर भी देखने को मिल जाते हैं। फ़ोन में पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, तैंतीस वोल्ट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आपको ये देखने को मिलता है। तो ये भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है दोस्तों जिसको कि आप कंसिडर कर सकते हैं, और ये आ रहा है हमारे लिस्ट में नंबर थ्री की पोजीशन पर। नंबर टू पे भी दोस्तों एक नहीं बल्कि दो ऑप्शन हैं, दोनों ही आते हैं रियलमी की तरफ से। वैसे ये दोनों ही फ़ोन लगभग सेम भी हैं। मैं बात कर रहा हूँ Realme 11 Pro और realme Narzo 60 Pro 5G की। अब यहाँ पे प्राइस आप देख सकते हैं, Realme 11 Pro का तो हो गया है इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। यहाँ पर भी हमें बैंक ऑफर मिल जाता है। और अगर मैं बात कर रहा हूँ Narzo 60 Pro की, तो इसका प्राइसिंग तो तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है, लेकिन तीन हज़ार रुपये का आपको यहाँ पे इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा अमेजन की तरफ से। तो इस फ़ोन को आप बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये प्राइस में ले सकते हैं। वहाँ पे भी अगर आपके पास बैंक ऑफर है तो और कम के प्राइस में आपको ये फ़ोन मिल जाता है। तो लगभग बीस इक्कीस हज़ार रुपये की प्राइस में आपको दोनों ही फ़ोन देखने को मिल जाएंगे। दोनों ही फ़ोन पे डिज़ाइन का डिफरेंस है दोस्तों, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। दोनों अच्छे हैं दोस्तों, जो आपको ज़्यादा पसंद आए। इसके अलावा अगर मैं बात कर रहा हूँ फ्रंट साइड की, तो बिल्कुल सेम है। दोनों ही फ़ोन में आपको कर्व डिस्प्ले देखने को मिल रहा है वन ट्वेंटी एट के स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ में। सुपर एमोलेड पैनल आपको यहाँ पे भी देखने को मिल जाता है। कैमरा की बात कर रहे हैं तो ये इस फोन का की हाईलाइट फीचर है दोस्तों। हंड्रेड मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है, ओ का सपोर्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। काफ़ी अच्छा कैमरा क्वालिटी है, हमने इसको प्रैक्टिकली टेस्ट किया है, कुछ इमेजेस आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर भी हमें MediaTek Dimensity seven zero five zero chipset दिया गया है। ये पावरफुल चिपसेट है दोस्तों, आपको परफॉर्मेंस अच्छा देखने को मिल जाता है। ड्यूल स्टीरियो स्पीकर्स है दोस्तों, यहाँ पे भी इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है। फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी है, सिक्सटी सेवन वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है और इसके साथ भी मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा है। तो आप दोनों में से किसी भी फ़ोन को कंसिडर कर सकते हैं जिसका प्राइसिंग आपको कम मिल जाए या फिर जिसका डिज़ाइन आपको ज़्यादा पसंद आए, आप उसकी तरफ जा सकते हैं।
आज के लिस्ट में दोनों ही फ़ोन आ रहे हैं नंबर टू की पोजीशन पर। और फाइनली बात करते हैं दोस्तों नंबर वन की, तो ये आता है iQOO की तरफ से। मैं बात कर रहा हूँ iQOO Z7 Pro 5G की। अब इसका प्राइसिंग तो दोस्तों तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है, लेकिन यहाँ पर आपको दो हज़ार रुपये का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाता है आईसीआईसीआई बैंक के कार्ड से, या फिर एक दो कार्ड और भी मेंशन है, तो यह फ़ोन आपको लगभग बाईस हज़ार रुपये की प्राइस में मिल जाएगा। अब मैंने सोचा किसी का बजट अगर बीस हज़ार रुपये है तो वो दो हज़ार रुपये और एक्सटेंड कर सकता है, लेकिन इस फ़ोन को मैं मिस नहीं करना चाहता दोस्तों, इसीलिए इस फ़ोन को यहाँ पर इंक्लूड किया गया है। अब दोस्तों ये एक सबसे पावरफुल फ़ोन है इस प्राइस रेंज में, क्योंकि ये आपको मिलता है MediaTek Dimensity seventy two hundred chipset के साथ में, जो कि नो डाउट एक बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर है। करीब सात लाख से भी ऊपर के आपको बेंचमार्क स्कोर देखने को मिल जाते हैं। गेमिंग करनी हो बिल्कुल आप कर सकते हैं, जनरल यूजर्स में तो यहाँ पर कोई इश्यूज आने वाले नहीं हैं। तो परफॉर्मेंस के लिए दोस्तों सबसे अच्छा फ़ोन बन जाता है लगभग बीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में। अगर हम बात कर रहे हैं फ़ोन के डिज़ाइन की, तो वो भी आप देख सकते हैं अच्छा डिज़ाइन है। फ्रंट साइड से यहाँ पे भी कर्व डिस्प्ले दिया गया है, सुपर एमोलेड पैनल, वन ट्वेंटी का स्क्रीन रिफ्रेश रेट। इस फोन में दोस्तों आपको 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिल जाता है ओएस के सपोर्ट के साथ में। यहाँ पर आपको forty six hundred M H का बैटरी देखने को मिल रहा है और चार्जिंग सपोर्ट 66 वाट का दिया गया है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर आपको देखने को मिल जाता है। हालांकि यहाँ पे सिंगल स्पीकर है, लेकिन लाउड साउंड है दोस्तों, साउंड क्वालिटी अच्छा सुनने को मिल जाता है। तो हाँ दोस्तों, ये one of the best phone बन जाता है इस प्राइस रेंज में। तो अगर आप अपने बजट दो हज़ार रुपये और एक्सटेंड कर सकते हैं बीस हज़ार रुपये से, तो डेफिनेटली दोस्तों ये best phone बन जाता है और इसलिए आ रहा है नंबर वन की पोजीशन पर। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये थे टॉप सेवन best smartphone जो कि आप खरीद सकते हैं अंडर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस में, या फिर आप कह सकते हैं लगभग बीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में। तो मुझे पूरी उम्मीद है दोस्तों कि इस वीडियो को देखकर आपने एक बेहतर डिसीजन ले पाएंगे, इसलिए वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों। अगर आप चाहते हैं ऐसे ही और वीडियोस देखना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हम आपसे मिलते हैं अगला ऐसी किसी वीडियो में, तब तक के लिए अपने दिन शुभ रहे। आज के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।